विदान सभा सत्र जो है वो शुरू हो रहा है सबसे एहम बात यह है कि आप लोग अप्चुनावी मैदान में रोजाना सभाय कर रहे हैं लेकिन अब इस भी विदान सभा का संभवत है आक्सी आखरी सत्र छोटा सत्र और सत्र बुलाने के पीछे मकसद है कि कानन फानन में जनता में भरम हो जाए कि सरकार बड़ी कल्यान कारी सरकार है छो दुरबा कि एक तर्शितान विदान सा जो जनवरी में सत्रहूत हुआ था वो लगातार अभी तक अनवर्थ जारी है सत्रह वावसं होता नया सत्र होता तो हम्हें 10 सवाल तार्णकितं और 20 सवाल है सत्रहा अधार पर बहस के अधार पर सरकार की कलेई खोलने की कोशिश करेंगे सरकार बिना बजट के थोती गोशनाएं पर गोशनाएं करती जा रही है और सरकार जिस मुख्य मंत्री जी का कार्ड हाथ में लेकर उनकी फोटो जिसमें नहीं हो उनको वंचित भी करती जारी है उन सुइदाओं से जिसका ऐलान सरकार ने अलग-अलग अपनी योद्नों में कर रखा है ये सरकार अब महसूस कर रही है कि उनके दिन लद गए इसलिए आनन फानन में इस परकार अब गोशनाई पर गोशनाई कर रही है जिन को गोशना को अमली जमा सिर्फ दो की थी यह सारे सवाल अपने आप सरकार के कामों से सामने आ रहे हैं जिसके आनूर वेवस्ता सबसे बड़ा मुद्दा होगा भरतपुर में जिस प्रिकार पुलिस की कस्टिडी में सरयाम राहे में एक अपरादी को भून कर चले गए यह घटना पहली घटना नहीं दोसा की घ बश्टाचार हुआ है जल जिवन मिसन का बश्टाचार आई टी का बश्टाचार और इसके साथ सरकार ने जो बिजली रहात की में गोश्णाई की थी बड़े वे बिल सामने आए हैं बड़ा वाफ्यूल चार्ज है इन सारों को लेकर गड़ों में जान देता हुआ राजि देखे एक तुर्ग घृ जेल की जाती है कि दोनों बिलों पर सरकार भहस करना चाहती है तीन यूश्टी के दिल पहले से फैंडिंग है एक लेक्षर को जोटपुर यूश्टी में जिस प्रकार इन्नों ने बंदरबाट की है लेक्षर के निमतिकरन का बिल है और फार्मर डेट रिलीफ एक्ट है और अब मैंने अक्वारों में देखा सोचिल स्कूर्टी एक्ट भी सरकार लाना चाहती है इस सारे एक्ट लाएगे उनको बात करें चित और पर यह गोर्व की बात है इस देश की सविधानिक परमुक राजिस्तान की विदान सवाम आए हमें संब्द सब्सक्राइब करें इससे बड़ा गौरों कुछ हो नहीं सकता विदान सब्सक्राबी का तारंगी तारंगी सवाल पुछेगे लेकिन सरकार के जो अधिकार है उन्होंने साथ जाज़ार सवाल है इसे जिए जवाब नहीं दिए देखिए यह परिपार्टी संसद्य लोक्त का तंद्र को कमजौर करने की है विदान सब्सक्राइब में सवाल अजीं अइसलिए कि प्रड़े किया जाते है कि हम्झे सवालों का जबाब आई एक पैसा मंच है जहां कोई सवाल का सभी जबाब आने की संभावना ही रहती है यह नहीं सवालों का जबाब आना दुर्भाग्यपूर्ण है परंदू विदान सबाद डक्स जी ने इसके लिए प्रियास किया इसके कहने मुझे कोई शंकोच नहीं उन्होंने कोशिश की थी समय पर सवालों का जबाब आए और अब यह नहीं है तो यह संसेद्य लोक्तंतर की कमजोरी होगा एक आखरी सवाल हो आपको लेकर किसी सब्सक्राइब हो जाना बयान देना मुझे कोई बयान नहीं देना मैंने कुछ मनोरोग सग्यों से बात की थी कि इस प्रकार के जुमिदार पदों पर बैट कर क्यों बियान दिये जाते हैं निजी जिन्दगी के लिए तो उन्होंने कहा कि सब्सक्राइब हो जाएं मेरे मित्र हैं मुझे परसुद्धी दे रहे हैं और मुझे उनके बारे में कोई टिपनी नहीं करनी मोका आएगा उसी जगप उसी समय बोलूँगा झाल